Hi everyone, so मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel of Fortune 369 से आप सभी की tarot card रीडर, और आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन की morning thoughts, morning energies. Okay, so checkout करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो मेरी इस यूट्यूब फैमिली का एक पार्ट बनिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊं तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक भी करिए। ओके, एंड अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, आप इसे क्लेम करना चाहते हैं तो भी आप लाइक कर सकते हैं और मुझे कमेंट भी करके बता सकते हैं। ओके, एंड अगर आप मेरा WhatsApp ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। ये एनर्जाइज ब्रेसलेट लेने के लिए जो कि आपके नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ से एनर्जाइज करके आपको सेंड करा जाता है, आप मेरी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरी टीम का नंबर भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। सो गाइस, जब आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करेगी। ओके, एंड मतलब कि अगर आप स्पेसिफिकली एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, सेपरेटेड हो अपने पार्टनर से, तो ये रीडिंग आपके लिए है। चलिए तो फिर चेकआउट करते हैं। जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए ताकि ये रीडिंग एक बहुत ही अच्छे लेवल से आपके साथ रेजोनेट कर सके। So please divine universe, angel, spirit guides, बताएं मेरे व्यूअर्स को कि जिस पर्सन के साथ मेरे व्यूअर्स डील कर रहे हैं, जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन दिया है, वो पर्सन आज सुबह किस एनर्जी में है। तो यहाँ पर wow, the Wheel of Fortune, Queen of Swords, Three of Pentacles, Three of Cups, Knight of Wands, the Empress, Seven of Cups, Ten of Wands, King of Pentacle and bottom में है किंग ऑफ वैंड्स। ठीक है, तो जो आपके पर्सन के ज़ोडिएक साइंस हो सकते हैं वो है Cancer, Scorpion, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius and Gemini, Libra and Aquarius. Okay, तो आगे अगर हम चले ना तो मुझे यहाँ पर साफ साफ ऐसा नजर आ रहा है जैसे the wheel of Fortune से किंग ऑफ वैंड तक की एनर्जी यहाँ पर बढ़ती हुई सी नजर आ रही है। देखिए, व्हील ऑफ फॉर्चून जितना चेंजेस को डिफाइन करता है ना, उतना ही व्हील ऑफ फॉर्चून आपकी लाइफ में अप्स एंड डाउन्स भी दिखाता है। ठीक है, यानी ऑफ कोर्स ट्रांसफॉर्मेशन तो है, चेंज तो है, और वो वापस भी आएंगे और ज़रूर आएंगे। ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसे नजर आ रहा है जैसे जो ये व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी मुझे बता रही है कि आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होते हैं, यानी कभी मूड बहुत अच्छा, कभी बिल्कुल ख़राब। मूड है तो आपसे बहुत बातें करेंगे और मूड नहीं है तो बिल्कुल चुपचाप, ठीक है, इग्नोरेंस भी दे सकते हैं आपको। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं है कि आपसे प्यार नहीं करते हैं या लव की एनर्जी नहीं है या कनेक्शन नहीं है, प्यार तो बहुत है, कनेक्शन भी है, लव की एनर्जी भी है, लेकिन मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है जैसे उनसे ना सिचुएशन ही हैंडल नहीं हो रही, ठीक है, उनसे ना सिचुएशन ही हैंडल नहीं हो रही है, बैलेंस नहीं हो पा रही है चीज़ें। जब आपको उनकी ज़रूरत होती है ना तो आप तो उन्हें बहुत सपोर्ट करते हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा उनके साथ रहोगे, उनकी हेल्प करोगे, उनकी केयर करोगे, लेकिन जब आपको सपोर्ट देने की बारी आती है तो ये इंसान गायब, ठीक है, अपनी शेल में जाकर छुप जाता है ये इंसान, सपोर्ट देने के नाम पर भाग जाएगा। तो वो एनर्जी भी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। मुझे यहाँ पर ऐसे नजर आ रहा है कि प्यार तो बहुत है, ठीक है, और इन्हें अब ना धीरे धीरे रियलाइज भी हो रहा है कि जो आपसे साथ ये कनेक्शन है ना, जिस कारण ना ही आपको छोड़ पा रहे हैं, ना ही आपके साथ रह पा रहे हैं, ठीक है, आपको भूलने की भी कोशिश करते हैं, भुला भी नहीं पा रहे हैं, ये कंफ्यूज माइंड कहीं ना कहीं उनके दिलो दिमाग में रहता है। तो यहाँ मुझे ये एनर्जी देखने को मिल रही है कि वो ना अपने आप से ही सवाल कर रहे हैं, या फिर उन्हें ये रियलाइज हो रहा है कि जो ये प्यार आपके साथ है ना, एकदम सच्चा प्यार है, ठीक है, ये सच्चा सच्चा प्यार है, अनकंडीशनल लव कहीं ना कहीं ये कर बैठे हैं आपसे, ऐसा इनको रियलाइजेशन होता हुआ सा दिख रहा है। देखो इनके आपके कनेक्शन में ना, मैंने कहा ना, बहुत अप्स एंड डाउन्स, बहुत बहुत उतार चढ़ाव से मुझे नजर आ रहे हैं, ठीक है। आपने भी काफी तकलीफें झेली हैं, काफी हर्ट हुए हो, और वहीं पर आपके पर्सन ने भी बहुत तकलीफें झेली हैं, बर्डन की एनर्जी भी यहाँ पर दिख रही है, वो भी काफी हर्ट हुए हैं, ठीक है। लेकिन बस बात यह है कि वो अपनी दिक्कतें, वो अपनी तकलीफें ना आपको शो नहीं कर रहे हैं, बता नहीं रहे हैं, ठीक है। आपको क्या, मैं कहूंगी कि वो दुनिया को ही अपनी ये दिक्कतें, अपनी प्रॉब्लम्स नहीं महसूस करवा रहे हैं, शो नहीं कर रहे हैं, ऐसी उनकी एनर्जी है। उनका बहुत मन है आपसे बात करने का, आपकी तरफ आने का, लेकिन उन्हें पता है, उन्हें ये चीज़ मालूम है कि अगर वो आपके पास आएंगे तो उन्हें आपको जवाब भी देना पड़ेगा, क्लैरिटी भी देनी पड़ेगी। हो सकता है इस समय मुझे ये एनर्जी भी दिख रही है कि काफ़ी स्पिरिचुअल से होते हुए दिख रहे हैं, मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद जाना जैसे शुरू करा है उन्होंने, ठीक है। और ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है, भगवान से जाकर भी मांग रहे हैं कि इस कनेक्शन में हे भगवान अब सब कुछ सही हो जाए, काश अब सब कुछ इम्प्रूव हो जाए आपके साथ जो उनका कनेक्शन है उसमें, काश वापस जैसा पास्ट में था वैसा सब कुछ हो जाए, वापस उनका आप पर हक वो जमा सके, वापस आपसे बात कर सके जब चाहे। तो कहीं ना कहीं भगवान से भी ये चीज़ें मांगते हुए से नजर आ रहे हैं।
उन्हें ना अब अपनी ज़िंदगी में, मुझे यहाँ पर जैसे थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी, उन्हें ये सेलिब्रेशन चाहिए अपनी ज़िंदगी में, ये जॉय वाली एनर्जी कहीं ना कहीं आपके पर्सन को चाहिए। उनको चाहिए ये एनर्जी, क्योंकि ये मिसिंग है, हैप्पीनेस एक मिसिंग है उनकी लाइफ में, और वो हैप्पीनेस आप हो। उन्हें अब पीस ऑफ माइंड चाहिए, शांति चाहिए। वो बहुत चेंजेस, देखो व्हील ऑफ फॉर्चून, वो चेंजेस चाहते हैं आप अपनी ज़िंदगी में। वो चाहते हैं कि अब उन्हें भी शांति मिले, उनकी लाइफ में भी सेलिब्रेशन, जॉय, हैप्पीनेस जैसी चीज़ें आए। अलग तो देखो ये भी नहीं रह पा रहे हैं, जैसे आप इनसे अलग नहीं रह पा रहे हो, ये आपसे अलग नहीं रह पा रहे हैं, ठीक है। और डेफिनेटली आएंगे और वापस भी आएंगे और अपने मतलब ऐसी बातें आपसे बताना चाहते हैं जो शायद ये बातें किसी और से नहीं कह सकते हैं। अपने पूरे दिल का हाल सुनाना चाहते हैं आपको, अपने इमोशंस आपके सामने रखना चाहते हैं। बहुत कुछ है, बहुत कुछ चलता हुआ सा दिख रहा है इनके दिलो दिमाग में मुझे। तो वहीं पर इस समय मुझे यहाँ पर ये भी दिख रही है जैसे मे बी आपके कनेक्शन ना like queen of sword, king of pentacle जैसी एनर्जी है, थ्री ऑफ पेंटिकल जैसी एनर्जी है। मे बी आप लोगों की फैमिली एग्री नहीं कर रही है या एग्री नहीं करेगी इस रिलेशनशिप को, और ये फैमिली थर्ड पार्टी भी हो सकती है। और ये अपनी फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपसे बात नहीं करना चाहते हैं। अगर कुछ ऐसा फैमिली इश्यूज हैं तो मुझे ये भी दिख रहा है कि ये अपनी फैमिली से अगेंस्ट जाकर नहीं करना चाहते हैं आपसे बात। इन्हें रियलाइजेशन हो रहा है कि प्यार एक तरफा नहीं होता है, प्यार सिर्फ प्यार में इक्वल गिव एंड टेक होता है, ठीक है। और आपके प्यार में तो इक्वल गिव एंड टेक है ही नहीं। और इनको अब ये समझ में आ रहा है कि प्यार दोनों तरफा होता है, अगर आप देते हो तो उन्हें भी देना होता है। तो वो एनर्जी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है आपके पार्टनर की, जहाँ पर बहुत स्ट्रांगली उनकी इच्छा है आपकी तरफ यूं भाग कर आने की, आपसे बात करने की, आपको अपने इमोशंस शेयर करने की, आपको बताने की। तो ये कुछ उनके थॉट्स और एनर्जीज हैं। अगर डेफिनेटली ये चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करती हैं तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर ज़रूर करिए। This is all for today. Thank you, bye bye and take care.